Hi friends, welcome back to my channel Pitch and recipes कैसे हैं friends, अच्छे हैंना, सब खुश रहिए और सब को खुश रखिए आज हूं बनाने जा रहे हैं बेशन की चकली बेशन की चकली बड़े बच्छे सब भी बहुत पसंद करते हैं और अब बहुत festival season आ रहे है इस festival season में सब को बेशन की चकली बहुत पसंद है तो स्टार्ट करते हैं बेशन की चकली हमना बेशन की चकली बनाने के लिए एक कप चावल का अटा चाहिए और कितना चावल का अटा लेते हैं उसका आदा हमें बेशन का अटा देना चाहिए और इसे इसमें डालने के लिए हमें थिल चाहिए और अजवान चाहिए और रेड़ चिली पौडर, जीरा चाहिए, हल्दी चाहिए और स्वाधरुसार नमक चाहिए और घी चाहिए और आपको गरम पानी चाहिए हमें बौल ले लेंगे और उसमें चावल का आटा डाल देंगे और उसमें बेसन डाल देंगे और ये तिल उसमें डाल देंगे और उसके बाद में ये रेड़ चिली पौडर डाल देंगे और स्वाध अनुसाल इसमें हम कितना चाहिए आपको उतना आप अपने टेस्ट के मताबिक नमक डाल दीजिए और इसमें हम जीरा डाल देंगे और अजवाइन को थोड़ा हाथ से आपको ऐसा मसल कर डालना है और थोड़ी सी हल्दी हम इसमें डाल सकते हैं अब हम अली हम इस गी को गरं कर देंगे क्यूंकि हमपोह 9 घरम घी चाहिए और इसको सब हमाइस तरह से करेंगे और इसका हम एक अच्छा डो बना आांगे यह व्य Lion खेढ़ बैशम→ की चकली बनाने के लिए थोड़ी घरमघी चाहिए तरब गी से हि-म अच्छे विस्पी चकली बना सकते हैँ अब हम इसको अच्छे THAMonte अच्छी थरह से mix कर देंगे लिएकिये फ्रेंट्स हमारा डो तयार हो गया है इस थरह से आपको भी डो बनाना है, अब हम चकली बनाना स्टार्ट करेंगे, ये चकली में कराए, इसमें हम डो को डाल कर चकली बनाना स्टार्ट करेंगे, ये डो को इस तरह से लेंगे और इसमें हम डाल देंगे, डाल कर इस धकन को इस पर हम डाल देंगे, देखिए फ्रेंट्स इस को बनाना है आप ऐसे ही घर में box बनाई एक को फ्रेंट अमें हैं यह फ्रेंट्ड लेंगे और इसमें थोड़ dipping को दाल之後 पलेंगे उसके बाद में हम इस प्रेंट करने वए आद कुपे दीया distintos आई हैं और इस 되어 तरह से पहले अच्छी तरह से चकली बना लेंगे और इस पर प्लेट पर डाल लेंगे और इसको ऐसा निकालना है और यहाँ पर भी एक चकली बनाना है और इसको ऐसा फैला लेना है आप इसी तरह से अच्छे अच्छे चकली प्लेट पर पहले बना लीजिए फिर उसे बाद में खड़ाय में फ्राय कर लीजिए, क्योंकि इससे आपको चकली बनाने में कोई परिशानी नहीं आएगी, इस तरह से हम बचेगवे भी चकली बना लेंगे, हम इस चकली को इस तरह से तेल में डाल देंगे, और एक एक करके ऐसा ही हम हम सब चकली को तेल में डाल देंगे, आपको घीमी आज में पहले पकाना है, और हम यहीं से भी उपर से भी आप चकली यहीं डाल सकते हैं, चकली चली पक रही है, अब इसे हम पल्टा लेंगे, और इसको हम इसकी आज भी घीमी से जोर कर देंगे, देखिए कितने अच्छी तरह से रिस्पी चकली बन रही है, इसको अच्छी तरह से हमको रिस्पी होने तक पकाना है, चकली को निकाल लेंगे, देखिए फ्रेंड्स अब आम इस चकली को इस प्लेट में निकाल लेंगे, इसे क्रिस्पी चकली बनी लुई है, आपको भी ऐसे ही तर्सी चकली बनाना है, और अच्छे से इसे तल लेना है देखिए कितनी खुबसूरती से ये चकली बन गई है और इसका साउंड देखिए ऐसा आता है इस इसी तरह से हम बचे हुए आटे से चकली बना लेंगे देखिए फ्रेंड़्स अब है पूरी सारी चकली बनकर तयार हो गई है और इखिए खुबसूरत से लग रही है और कितनी उसके हो गयian इसी तरह आपको पूरी चकली ऐसे क्रिस्पी बनाना है अपना अच्छा अच्छे तरह से फेस्टिवल एंजॉय करना है अच्छा फ्रेंड्स गुड़ डेग